हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके गार्डन में Gulaab का पौधा है तो इस समय सर्दियों में आप आपके Gulaab के पौधे से मैक्सिमम ग्रोथ, मैक्सिमम फ्लावरिंग ले सकते हैं। सर्दियों का जो टाइम है वो Gulaab के पौधे के लिए सबसे अच्छा टाइम है। अगर आप इसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना है। एक अच्छी सी खाद अगर आप इसको देते रहेंगे हर दस दिन पर या फिर पंद्रह दिन पर, तो आपका Gulaab पूरी सर्दियाँ बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा और आप एक पौधे से काफ़ी अच्छी ग्रोथ, काफ़ी सारी कलियाँ और काफ़ी सारे फूल ले सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप आपके Gulaab के पौधे में बहुत ज़्यादा केमिकल fertilizer का इस्तेमाल करें और आप केमिकल fertilizer अगर देंगे तभी आपके Gulaab के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुछ ऑर्गेनिक fertilizer है जिसका अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल आपके Gulaab के पौधे पर करेंगे तो इससे भी आपके Gulaab के पौधे में बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग होगी। फ्रेंड्स, इसके साथ ही कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए और ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है आपके Gulaab के पौधे में, तभी आपके Gulaab के पौधे से आपको मैक्सिमम ग्रोथ मिलेगी। fertilizer के अलावा अगर आपके Gulaab के पौधे से आपको मैक्सिमम फ्लावरिंग चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए, तो इसके लिए टाइम टाइम पर इसकी कटाई छटाई करना बहुत ज़रूरी है। कटाई छटाई यानी कि प्रूनिंग, इसकी ट्रिमिंग करते रहना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नई ग्रोथ आएगी तभी नई फ्लावरिंग होगी। आपको पता है कि नई ग्रोथ आने पर ही नई कलियां बनती है और नई ग्रोथ पर ही फ्लावरिंग होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने आपके Gulaab के पौधे की अब तक प्रूनिंग नहीं करी है, इसकी ट्रिमिंग नहीं करी है, तो ये काम ठंडियों में आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। मैंने पीछे के कई सारे वीडियो में आपके साथ यही शेयर किया है कि आप इसकी प्रूनिंग ज़रूर कर लें, ये एक बहुत ज़रूरी काम है। अगर आप प्रूनिंग करेंगे तभी नई ब्रांच निकल कर आएगी। कई सारे लोग पूछते हैं कि क्या अभी हम इस समय अपने Gulaab के पौधे की प्रूनिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ट्रिमिंग, हल्की हल्की प्रूनिंग आप किसी भी सीज़न में आपके Gulaab के पौधे में कर सकते हैं। कोई भी ऐसी ब्रांच है जो ख़राब हो रही है या फिर ब्लाइंड शूट है, ब्लाइंड शूट यानी कि ऐसी ब्रांच जहाँ से लंबे टाइम से कोई फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो उसको आप ऊपर से दो चार इंच काट करके ज़रूर निकाल दीजिए। आप देख सकते हैं कि इसकी प्रूनिंग मैंने अक्टूबर में करी थी और यहाँ से मैंने इनको कट किया था तो ऊपर काफ़ी सारी ब्रांचेस निकल कर आई हैं, काफ़ी सारी ब्रांचेस निकल कर आई हैं और सारी ही ब्रांचेस में कलियाँ बनी हैं और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इस पौधे में। फ्रेंड्स, प्रूनिंग के बाद आपको जो दूसरी चीज़ है जिसका कि आपको ध्यान रखना चाहिए वो है पानी का स्प्रे। अगर आप आपके Gulaab के पौधे की प्रूनिंग करते हैं तो उस पर एक बार दिन में आप पानी का स्प्रे ज़रूर करें। पानी का स्प्रे करने से जो शूट बनती है वो ब्लाइंड शूट में कन्वर्ट नहीं होती है। अगर आप पानी का स्प्रे नहीं करेंगे तो नमी की कमी की वजह से जो नया शूट निकल कर आया है वो ब्लाइंड शूट में कन्वर्ट हो जाता है, वहाँ से कोई कली निकल कर नहीं आती है, फ्लावरिंग कम होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखें।
पानी का स्प्रे करने के और कई सारे फ़ायदे हैं। इससे जो हमारी पत्तियाँ हैं वो साफ़ सुथरी बनी रहती हैं, चमकदार दिखाई देती हैं। साथ में इसके ऊपर अगर कोई कीड़ा वगैरह लग रहा है तो वो भी ख़त्म हो जाता है, पानी के साथ धुल जाता है। पानी का स्प्रे आप कोशिश करें कि मॉर्निंग टाइम में करें, सुबह में ही करें। अगर आपके पास सुबह टाइम की कमी है तो शाम को आप पानी का स्प्रे सूरज के ढलने से पहले करें, ताकि जो इसके ऊपर पानी है वो पानी रुका ना रहे। अगर पानी ज़्यादा देर तक इसके ऊपर रुका रहेगा तो इससे नमी की वजह से इसके ऊपर फंगस भी लग सकता है। तो पानी का स्प्रे आप कोशिश करें कि आप मॉर्निंग टाइम में करें। प्रूनिंग पानी के स्प्रे के अलावा गुलाब के पौधे पर अच्छी फ्लावरिंग के लिए जो तीसरी चीज़ जिसकी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है हमारे गुलाब के पौधे को, वो है धूप। आप आपके गुलाब के पौधे को एक अच्छी सी धूप वाली जगह पे रखें, इससे आपके गुलाब के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग होगी, साथ में फूलों का साइज़ भी अच्छा होगा। इसके बाद हम बात करते हैं fertilizer की। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऑर्गेनिक fertilizer शेयर कर रही हूँ जो कि गुलाब की ग्रोथ को बहुत अच्छी बना देगा और बहुत अच्छे फूल निकल कर आएंगे आपके गुलाब के पौधे में। यहाँ जो पहली चीज़ मैंने लिया है वो है वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट बहुत ही आसानी से मिल जाए, आप ऑनलाइन ले सकते हैं। ऑनलाइन बहुत आसानी से ये मिल जाता है, अमेज़ोन से या फिर फ्लिपकार्ट से। इसके लिए आप एक लीटर पानी ले लीजिए। एक लीटर पानी में आपको पाँच चम्मच वर्मी कंपोस्ट को भिगोना है। आपको पाँच चम्मच लेना है। ये जो fertilizer हम बना रहे हैं वो सिर्फ हम एक पौधे के लिए बना रहे हैं जो कि बारह इंच के गमले में लगा हुआ है। आप पौधे के हिसाब से या फिर पॉट के साइज़ के हिसाब से fertilizer को कम ज़्यादा कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट एक बहुत ही बढ़िया सोर्स है नाइट्रोजन का, पोटाशियम का, फास्फोरस का, और ये बेस्ट ऑर्गेनिक कंपोस्ट है। इसके साथ जो दूसरी चीज़ मैं ले रही हूँ वो है मस्टर्ड केक पाउडर, सरसों की खली का पाउडर। सरसों की खली का केक भी आप ले सकते हैं। अगर आपके पास सरसों की खली का केक है तो आप दो तीन टुकड़े ले लीजिए उसके। यहाँ मैं दो चम्मच सरसों की खली का पाउडर ले रही हूँ। हमने वर्मी कंपोस्ट पाँच चम्मच लिया है और सरसों की खली का जो पाउडर है वो सिर्फ दो चम्मच लिया है। अगर आपके पास टुकड़े हैं तो सिर्फ तीन चार टुकड़े, छोटे-छोटे टुकड़े आपको लेना है और इन दोनों ही चीज़ों को आप भिगो कर रख दीजिए। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आपके पास गोबर की खाद होगी, आप गोबर की खाद भी ले सकते हैं। गोबर की खाद भी पाँच चम्मच आप वर्मी कंपोस्ट की जगह ले सकते हैं। अगर आपके पास गोबर के उपले हैं तो एक उपले को भी आप वर्मी कंपोस्ट की जगह भिगो सकते हैं। फ्रेंड्स, ये एक दिन के बाद का रिज़ल्ट है। ये जो हमारा fertilizer है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। अभी इसको हम दोबारा से अच्छे से मिला लेंगे किसी भी चीज़ की सहायता से। कुछ लोग इसको छान कर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपको छान कर इसका इस्तेमाल नहीं करना है। ये डायरेक्ट हम हमारे प्लांट में डाल देंगे। इसको डालने से पहले आप आपके पौधे की मिट्टी की थोड़ी सी गुड़ाई ज़रूर कर लें।
गुड़ाई करने से जो हमारा कंपोस्ट हमने तैयार किया है वो आसानी से इसकी जड़ों तक पहुँच जाएगा। इस fertilizer को आप 10 दिन में एक बार आपके गुलाब के पौधे में दें तो आपके गुलाब के पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी। वर्मी कंपोस्ट और सरसों की खली दोनों ही हमारे गुलाब के पौधे के लिए सबसे बढ़िया ऑर्गेनिक कंपोस्ट है। ज़रूरी नहीं है कि आप केमिकल fertilizer डालें, आप कुछ ऑर्गेनिक कंपोस्ट का इस्तेमाल करके, जैसे कि सरसों की खली, वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद, इन तीनों को आपके गुलाब के पौधे में डालकर आपके गुलाब के पौधे से आप मैक्सिमम ग्रोथ ले सकते हैं। फ्रेंड, जब भी आप इस खाद को आपके गुलाब के पौधे में डालते हैं तो इसके साथ कोई एक्स्ट्रा पानी आपको नहीं देना है। एक्स्ट्रा पानी देने पर ये जो खाद है वो नीचे से बाहर निकल जाएगा पानी के साथ, तो इसका न्यूट्रिशन कम से कम आपके पौधे को मिलेगा। आप एक टाइम पर एक ही खाद का इस्तेमाल आपके पौधे में करें। अगर आपने इस खाद को डाला है तो 10 दिन तक आप इस पौधे को कोई और खाद ना दें। तो फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि आप आपके गुलाब के पौधे को केमिकल fertilizer दें। इन ऑर्गेनिक कंपोस्ट का इस्तेमाल करके भी हम गुलाब के पौधे से मैक्सिमम फ्लावरिंग ले सकते हैं। और कुछ ऑर्गेनिक कंपोस्ट के अलावा Homemade fertilizer भी हैं, जिसका इस्तेमाल रेगुलर करने से भी गुलाब के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग होती है, जिससे संबंधित वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। fertilizer के अलावा गुलाब के पौधे पर जो मैंने आपको जानकारी दी, जो टिप्स मैंने आपको बताए, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ खाद देने से ही आपके गुलाब के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग नहीं होगी। इसके ऊपर जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं उसका आप खास ख्याल रखें। इसकी देखभाल आपको कैसे करनी है, कितना धूप देना है आपको और पानी की मात्रा कितनी होनी चाहिए, इन सब चीज़ों का ध्यान रखकर ही हम हमारे गुलाब के पौधे से अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। फूलों का साइज़ भी हम अच्छा ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछें और वीडियो पसंद आने पर एक लाइक ज़रूर करें। मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thank you.